Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 27 अगस्त 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और एस एस सी ऑनलाइन को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था, तो अफगानिस्तान से अपने नागरिकों को निकालने के भारत के जटिल मिशन को क्या नाम दिया गया है? तो इसका सही जवाब था ऑपरेशन देवी शक्ति। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि टोक्यो पैरालंपिक 2020 के लिए क्वालिफाई करने वाली भारत की एकमात्र महिला तीरंदाज कौन है? तो इसका सही जवाब था ज्योति बलियान। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। देखो, सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब option number D, Pankaj Kumar Singh. तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने वरिष्ठ IPS अधिकारी पंकज कुमार सिंह को सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया है। सीमा सुरक्षा बल आईटीबीपी के डीजी एसएस देसवाल के अतिरिक्त प्रभार के अधीन था, क्योंकि इसके अंतिम पूर्णकालिक डीजी राकेश अस्थाना को जुलाई के अंत में दिल्ली पुलिस आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया था। यह तस्वीर में देखिए, राजस्थान कैडर के 1988 बैच के IPS अधिकारी पंकज कुमार सिंह वर्तमान में बल में एक विशेष डीजी के रूप में कार्यरत हैं। बीएसएफ प्रमुख के रूप में उनकी नियुक्ति 31 अगस्त 2021 के बाद प्रभावी होगी और उनका कार्यकाल 31 दिसंबर 2022 को उनकी सेवानिवृत्ति तक रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नए आईटीबीपी प्रमुख के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसका सही जवाब option number A, Sanjay Arora. तो कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने संजय अरोड़ा को नया आईटीबीपी प्रमुख नियुक्त किया है। संजय अरोड़ा तमिलनाडु कैडर के 1988 बैच के IPS अधिकारी वर्तमान में आईटीबीपी में एक विशेष डीजी हैं। वह एसएस देसवाल का स्थान लेंगे जो 31 अगस्त को रिटायर होने वाले हैं। उनका कार्यकाल 31 जुलाई 2025 तक या अगले आदेश तक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने स्टार्टअप परिस्थितिकी तंत्र को बढ़ावा देने के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी, समृद्ध। सबसे पहले समृद्ध की फुल फॉर्म है startup accelerators of MeitY for product innovation development and growth. तो इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने घोषणा की है कि सरकार अपने शुरुआती चरण में स्टार्टअप और उद्यमियों का समर्थन करेगी, जहां उन्हें सबसे अधिक चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। इसके लिए उन्होंने समृद्ध प्रोग्राम लॉन्च किया है। यहाँ तस्वीर में देखिए, कार्यक्रम को माइटी स्टार्टअप हब एमएसएच द्वारा कार्यान्वित किया जा रहा है। यह पहल न केवल स्टार्टअप्स को फंडिंग सहायता प्रदान करेगी, बल्कि कौशल सेट को एक साथ लाने में भी मदद करेगी, जिससे उन्हें सफल होने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जल शक्ति मंत्रालय द्वारा और अधिक ओडीएफ प्लस गांव बनाने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, सुजलम। सबसे पहले ओडीएफ की फुल फॉर्म है ओपन डिफिकेशन फ्री। तो जल शक्ति मंत्रालय ने ग्राम स्तर पर अपशिष्ट जल प्रबंधन के माध्यम से खुले में शौच से मुक्त ओडीएफ गांव तैयार करने के लिए आजादी का अमृत महोत्सव के तहत 100 दिनों का सुजलम अभियान शुरू किया। इस अभियान का प्रयास अल्प समय में तीव्र गति से देश भर में गांव के लिए खुले में शौच से मुक्त का दर्जा हासिल करने पर केंद्रित रहेगा। 100 दिनों के इस अभियान का लक्ष्य 10 लाख जल रिसाव गड्ढों यानी सॉकपिट के निर्माण एवं अन्य अपशिष्ट जल प्रबंधन गतिविधियों से गांव के स्तर पर जल प्रबंधन करना एवं अधिकाधिक ओडीएफ गांव तैयार करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स 2021 में भारत का रैंक क्या है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, सेकंड। तो भारत एक वैश्विक विनिर्माण केंद्र के रूप में उभरा है और भारत ने मोस्ट डिजायर्ड मैन्युफैक्चरिंग डेस्टिनेशन बनने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका को प्रभावी ढंग से पीछे छोड़ दिया है। पिछले साल की रिपोर्ट में अमेरिका दूसरे स्थान पर था, जबकि भारत तीसरे स्थान पर था। ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स 2021 में चीन पहले स्थान पर और अमेरिका तीसरे स्थान पर बना हुआ है। यह सूचकांक पूरे यूरोप, अमेरिका और एशिया प्रशांत के 47 देशों को रैंक करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस देश के साइकिल चालक पेज ग्रीको ने टोक्यो 2020 पैरालंपिक का पहला स्वर्ण पदक जीता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलियाई साइकिल चालक पेज ग्रीको ने टोक्यो 2020 पैरालंपिक का पहला स्वर्ण पदक जीता। ग्रीको ने चीन के रजत पदक विजेता शियाओमी वांग से पहले लाइन पार की। जर्मनी की डेनिस शिंडलर ने कांस्य पदक जीता। यहाँ उन्हें तस्वीर में देख लीजिए। और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की बात करें तो भारत की अब तक की सबसे बड़ी टुकड़ी 9 खेल विधाओं यानी स्पोर्ट्स डिसिप्लिन्स में 54 एथलीट प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं। जेवलिन थ्रोअर टेक चंद को टोक्यो पैरालंपिक 2020 के उद्घाटन समारोह के लिए भारत के ध्वजवाहक के रूप में नामित किया गया है। मरियप्पन थंगावेलु को टोक्यो के लिए अपनी उड़ान में एक कोविड सकारात्मक व्यक्ति के करीबी संपर्क के रूप में पहचाना गया। बात करें यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की तो इसकी कैपिटल है Canberra, currency Australian dollar. Next question देखो, विश्व जल सप्ताह 2021 की थीम क्या है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, बिल्डिंग रेजिलियंस फास्टर। तो 26वां विश्व जल सप्ताह 23 अगस्त से 27 अगस्त 2021 तक आयोजित किया जा रहा है। इस वर्ष की थीम है बिल्डिंग रेजिलियंस फास्टर। विश्व जल सप्ताह 2021 को जलवायु संकट, पानी की कमी, खाद्य सुरक्षा, स्वास्थ्य, जैव विविधता और कोविड 19 महामारी के प्रभावों जैसे मुद्दों पर चर्चा करने के लिए मनाया जा रहा है। यह हर साल स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट द्वारा आयोजित किया जाता है। यह पहली बार 1991 में मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, युगांडा की हुस्ना कुकुंद कवे टोक्यो पैरालंपिक में भाग लेने वाली सबसे कम उम्र की एथलीट बनी है। वह किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, स्विमिंग। तो युगांडा की हुस्ना कुकुंद कवे जो केवल 14 साल की है, इतिहास रचने के लिए तैयार है, क्योंकि वह टोक्यो पैरालंपिक में भाग लेने वाली सबसे कम उम्र की एथलीट होंगी। वह टोक्यो 2020 में युगांडा की एकमात्र पैरा तैराक भी है और महिलाओं की 100 मीटर बैकस्ट्रोक श्रेणी में प्रतिस्पर्धा करेंगी। यहाँ पर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की बात करें तो भारत की कशिश लाकड़ा महिला क्लब थ्रो एफ फिफ्टी वन श्रेणी में टोक्यो पैरालंपिक 2020 के लिए क्वालिफाई करने वाली भारत की सबसे कम उम्र की एथलीट है। पैरालंपिक में डिस्कस थ्रो, भाला फेंक और शॉटपुट के साथ यह इवेंट चार थ्रोइंग इवेंट्स में से एक है। बात करें यहाँ पर युगांडा की तो इसकी कैपिटल है काम्पला, करेंसी है युगांडन शिलिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत कजाकिस्तान संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का पांचवा संस्करण डैश 30 अगस्त से 11 सितंबर तक आयोजित किया जाएगा। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, काजिंद 21। तो भारत और कजाकिस्तान की सेना के बीच संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का पांचवा संस्करण काजिंद 21 30 अगस्त से 11 सितंबर तक कजाकिस्तान के ट्रेनिंग नोड आयशा बीबी में आयोजित किया जाएगा। काजिंद 21 दोनों देशों की नौसेनाओं के बीच एक संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास है, जिससे भारत और कजाकिस्तान के द्विपक्षीय संबंध और मजबूत बनेंगे। इस अभ्यास में भारतीय सेना की टुकड़ी का प्रतिनिधित्व बिहार रेजिमेंट की एक बटालियन करेगी, जिसमें कुल 90 सैन्यकर्मी शामिल हैं और कजाकिस्तान सेना का प्रतिनिधित्व एक कंपनी समूह द्वारा किया जाएगा। संयुक्त अभ्यास में दोनों देशों की नौसेनाओं के बीच पेशेवर रणनीतिक कौशल, आतंकवाद विरोधी अभियानों की योजना तथा उग्रवाद संबंधी अभियानों के अनुभवों को साझा किया जाएगा। बात करें यहाँ पर कजाकिस्तान की तो इसकी कैपिटल है नूर सुल्तान, करेंसी है कजाकिस्तानी टेंज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आरबीआई ने किस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में संदीप बख्शी की पुनः नियुक्ति को मंजूरी दी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, आईसीआईसीआई। तो भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने आईसीआईसीआई बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में संदीप बख्शी की फिर से नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। रीअपॉइंटमेंट 15 अक्टूबर 2021 से प्रभावी होगी और कार्यकाल 3 अक्टूबर 2023 तक जारी रहेगा।
आईसीआईसीआई बैंक वीडियोकॉन ऋण विवाद के बाद अपनी पूर्ववर्ती चंदा कोचर के बाहर निकलने के बाद बख्शी को केवी कामत और एन वाघुल ने चुना था। उन्होंने अक्टूबर 2018 में कार्यभार संभाला था। बात कर लेते हैं आज के सेशन की क्विक समरी की। तो बीएसएफ के डीजी बने हैं पंकज कुमार सिंह, आईटीबीपी के न्यू चीफ बने हैं संजय अरोड़ा। स्टार्टअप इकोसिस्टम को बूस्ट करने के लिए प्रोग्राम समृद्ध लॉन्च किया गया। मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने मोर ओडीएफ प्लस विलेजेस को सेटअप करने के लिए कैंपेन सुजलम शुरू किया है। ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स 2021 में इंडिया का रैंक है सेकंड। ऑस्ट्रेलिया के साइकिलिस्ट पैज ग्रेको ने टोक्यो पैरालंपिक्स में पहला गोल्ड हासिल किया। वर्ल्ड वाटर वीक 2021 की थीम है बिल्डिंग रेजिलियंस फास्टर। युगांडा की हुस्ना कुकुंद कवे टोक्यो पैरालंपिक्स में यंगेस्ट एथलीट बन गई हैं। वह स्विमिंग से जुड़ी हुई हैं। इंडिया और कजाकिस्तान के बीच जॉइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज काजिंद 21 आयोजित किया जाएगा और आरबीआई ने संदीप बख्शी को आईसीआईसीआई बैंक का एमडी और सीईओ रीअपॉइंट किया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स 2021 में भारत का रैंक क्या है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.